आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार नामांकन की प्रक्रिया 21 जन्वरी से शुरू हो चुकी है अब तक किसी भी तरफ से नामांकन दर्ज नहीं कराए गया है सियो नामनगर और सियो मोखाने की ओर से फोर्स तैनात कर दी गई है भारत निर्वाचन आयो की गाइडलाइन के रो साथ नामांकन प्रक्रिया करवाई ज़ा रही है सब्सक्राइब कि अब दोड्वाहा इन हें हैं चैनल अपर यहां पर जाट शुक्टानौ करूं। अगली खबर कलियर से है जो हाँ पर विधानसभा चुनाव नस्दीख आ चुके है विधानसभा कलियर सीट पर किसके सर पर जीत का सहरा होगा विधानसभा चुनाव को लेकर जनता ने बताया कि अब की बार ऐसा प्रत्याशी चुनेंगे जो हमारी विधानसभा का विकास कर सके और बिजली पानी सिक्षा का विकास करा सके पहले लिखके हैं इंजीनियर हैं काबिल है तो उन्ने इसलिए पसंद करें तो पुरे गाओं में घुमाओ तो देख ही लेंगे और आपके क्या विकास करा फिलाल जो भाजपा की सरकार है इसमें बेरोज़गारी बहुत जादा बढ़ गई है युआ बेहाल है परिशान है गरीब मजदूर और गरीब होते जा रहे हैं इस सबसे निजात पाने के लिए हमें परिवर्तन लाना पड़ेगा और परिवर्तन के लिए कॉंग्रेस की सरकार लानी पड़ेगी जिसमें सबका साथ सबका विकास होता है किसी डाई लोग जोसे बोलते हैं इस तरह की कंड़े के सड़के कम इसमा खड़ए जाता है अरे में कहते हिए है फिछित जये में सीर THECdot हुआ है ह ost heee Am eastern indy जो हमारा वीकास कर सके हमारे थीकास कर सके हमएरे सब्सकार दूसरी बात हमारे गाउं इसकी सिर्फर मленहें लटकावा के निगार बलाइ करने क्या नगर निगम ल тебе Photo पंचाथ में इसका कोई समाधान नहीं है आप पानी कि किसी भी तरह की पुरे गाउं कि कोई समस्झा ऐसी नेजेसं हम कह दे तक हर जिगा पानी का बढ़ा हूँ है कोई नाली आसी नेजेस्मद्वा वही नरेंद नगर में उत्राखंड करांती दल ने सरदार सिंग पुंडीर को विधान सभा से प्रत्याशी बनाया है अपने कुछ साथियों के साथ शुना प्रिसार करते हुए सरदार सिंग पुंडीर नरेंद नगर पहुँचे सरदार सिंग पुदीर साल 2017 में भी नरेंदनगर विधानसभा से UKD के प्रत्याशी रही है तब वो 3314 मत लेकर चौथे नमबर पर रही थे नरेंदनगर विधानसभा से प्रत्याशी बढ़ाए जाने पर पुदीर ने केंद्री नित्रत्व का आभार जटाया है कहा है कि प्रदेश की जनता UKD को सत्ता सौपने जा रही है मैंने कॉंगरेश में तेरा शाल काम किया है और अभी जितने भी हमारे विधाकरे चुके हैं हमारे नरेंदनगर विधानसभा से हमने शब का काम देख लया है कि कौन कैशा काम करता है हमारे नरेंदनगर विधानसभा के लिए काम करेंगी लोटने के लिए और तमाम लेगे लोगों को विश्वास हमारे पास चल रहा आज लोटने के लोगों का जो रुजान उन्हें परती आज आ रहा है तमाम लोगों को भी धन्यवाद दिना चाहूंगा कि कम से कम जागे रहें इंडी वाज के लिए मैं धन्यवाद दिना चाहूंगा वही पॉड़ी में जला निर्वाचन अधिकारी डॉक्टर विजय कुमार जोग डंडी ने विधान सबाचुनाओं में बूतों पर जाने वाले लेखन सामगरी का निरिक्षंट किया है उन्होंने कारिकरता संस्था ग्रामीडर निर्मान विभाग के अधिश्वासी अभ्यानता को निर्देशित किया है कि समस्त लेखन सामगरी की सूची बनाकर उपलब्द करना सुनिश्चित करें वाई सुल्थानपूर में कई जगा पे नश्वे की गिरफ्त में युवा दिखाई दे रही है जुसमें उधम सिंगंगर भी अबचूता नहीं है उधम सिंग नगर के बाजपूर सुल्टानपूर पत्ती शेत्र में भी नशे के सौधागरों ने अपने जड़े जमा रखी है पिछले कुछ सालों से चरस के गाउं में पहुँचने लेकी है वही समात से भी मुहम्मद रफी एडवोकेट जो समय समय पर नशे के प्रती लोगों को जागरूप करने का काम कर रही है नशे के खिलाफ जागरूपता का वो अभियान चला रही है वही ड्रॉग इंस्पेक्टर डॉक्टर सुधीर सिंग से बात करने पर उन्होंने बताया कि हमारा कोई भी मैडिकल स्टोर नशे की सप्लाई नहीं करता है किसी भी देश का भविस्य और देश की तरक्की देश के युवा पर ठिकी होती है देश की युवा पीडी अगर गलत रास्ते पर चले जाए तो निश्ची तोर पर उनका जीवन अंदगार में चला जाता है मैंने इसी चीज को महिं को लेकर कि हमारा देश हमारा युवा हमारा सुल्तान पट्टी का नागरिक अगर इस लत में चला जाएगा तो हमारा देश बरबाद हो जाएगा तो मैंने जंज जागरुपता रेली के माध्यम से भी कई बार पहले भी और अब मैंने जो है फिलेक्स के माध्यम से नेशनल हाईवे पर एक फिलेक्स लगाया है उसके माध्यम से भी सुल्तान पट्टी की जनता को जटाने की नहीं है और आपके प्राइम टीवी के माध्यम से भी मैं अपनी सुल्तान पट्टी की जनता को जगाना चाहता हूं कि यह जो है नसे की लट से यूबा दूर जाए नहीं तो यह देश बरबाद हो जाएगा उनका घर बरबाद हो जाएगा तमाम अनेक कम से कम आधा दरजन यूबा सुल्तानपुर पट्टी के इस जो नसे का इंजेक्शन है खासकर नसे का कारोवार है नसे के इंजेक्शन की लत में आकर उन्होंने अपना आपको बर्बाद कर लिया और इस दुनिया से अपने वक्स से पहले वो चले गए वैसल्तानपुर में चौकी प्रबारी दीपक कौशिक ने ओवरलोड खनन डंपर को सीज कर दिया है चौकी प्रबारी दीपक कौशिक लगातार ओवरलोड खनन वाहनू पर कारिवाई कर रही है जसे छेतर में खनन वाफ्याओं में जो हरकम बचा हुआ है चौकी प्रभारी दीपा कौशिक ने जानकारी देते वे बताया कि अवैद खनन और ओवर्लोड किसी भी कीमत पर बरदाश्ट नहीं किया जाएगा अगली खबर अलमोडा से है जहाँ पर मुख्यमंत्वी पुशकर धामी ने अलमोडा मैडिकल कॉलेज का निरिक्शन किया वही निरिक्षन के दौरान सियम धामी ने कहा कि अलमोडा माइडिकल कॉलेज को अस्तित्व में लाने और मानिता दिलाने के लिए भारत सरकार से लगतार बात की जा रही है। मैंने निरिक्षन किया है। माल की शुरक्षा हमारे लिए पहली प्रात्मिक्ता है। इसलिए आज यहां का भर्मन किया है, सभी बार्डों को देखा है, अन्यवे उस्ताओं का भी जायजा लिया है। कहीं पर कोई चीज कम नहीं होनी चीए, उसके लिए हम समुचित प्रयास कर रहे हैं। परबंद कर रहे हैं। कि बीजेपी में कोई बगावत नहीं है, सभी बीजेपी पदादिकारी कारे करता एक जोठो कर बीजेपी को जीत दिलाएंगे। लोकतंत्र का महा पर्व है, चूकि इस समय में महामारी भी है, लोकतंत्र का पर्व भी है, गोलो देवता हम सब पर किरपा करें। और ये निर्विक नुरूप से सारी परिकरिया संपन्हों और पूरे प्रदेश में सभी लोग सुक्समर्दी से रहें। मैंने यही भगवान से प्रात्ना किये। कुछ अगों में बगावत की थी भू आरी, उसके लिए क्या कहेंगे। देखे, बहुत बड़ी पार्टी है, आज विस्तु की सबसे बड़ी पार्टी भारती जनता पार्टी है। और चुकि एक विधानसवाद छेत्र में बहुत सारे दावेदार थे। और सभी लोग चुनाओं में जाना चाहते थे। लेकिन चुकि तेशकाल परिस्तिती के अनुरूप हमारे मंडल के कारेकरताओं से लेकर जिले के कारेकरता, प्रदेश में समीती सब ने जो नाम भेजे थे, उन्हीं नामों में से केंद्री चुनाओं समीती ने नाम ताई किये हैं। ज्वालापूर विधानसभा सीट से भाज़पा पार्टी द्वारा प्रत्याशी बनाए जाने पर विधायक सुरेश राठोर ने छेतर भर में धन्यवाद रैली का आयूजन किया, जिसमें उन्होंने ज्वालापूर विधानसभा में डोर टो डोर जन्संपर्क कर शेहर की जन्ता से आशिरवाद मागा और धन्यवाद रैली का समापन किया। इस मौके पर बोलते हुए उन्होंने कहा कि हाई कमान द्वारा जो आशिरवाद और भरोसा उन्हें दिया गया है वो उस पर पुना खरा उतरते हुए यह सीट भाज़पा की जोली में डालने का काम करेंगे। और कारिकरताओं को भी उन्होंने भरोसा दिया है कि वो उन्हें गयानुसार ही कारिकरते हुए जालापुर शेत्रिये को विकास की प्रगति की और आगे बढ़ने का कारिकरें। इन दोनों विश्व विद्याले में पढ़ने वाले चातर चात्राओं को इसका लाप मिल सकेगा। गुरुकुल कामडी विश्व विद्याले के कुलसा चेफ डॉक्टर सुनील कुमार ने कहा कि दोनों विश्व विद्याले सिक्षा की छेत्र में मिलकर कारे करेंगे। आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार